की कहानी है ये बेसिकली तो कहा जाता है कि बहुत समय पहले एक राजा हुआ करते थे बनारस में। तो उनका एक जो सलाहकार था, जो कि चीज़ों की जो कीमतें थे वो लगाते थे, जिसे कि प्राइस मेकर जो है वो बोला जाता है। किस चीज़ की कितनी कीमत होनी चाहिए वो एक जो व्यक्ति था वो तय करता था। तो वो महाराजा वो जो व्यक्ति था वो बहुत ही बुद्धिमान था, बहुत ही वाइस मैन था, राइट। और जो भी वो जो चीज़ें तय करता था उससे जो राजा की जो प्रजा थी वो बहुत ही खुश रहती थी कि जो प्राइस है, जो दाम है वो बिल्कुल सही चल रहे हैं। लेकिन राजा क्या चाहता था? राजा चाहता था कि मेरे को जो दाम है, जो मेरी जो कमाई है वो उतनी नहीं हो रही है जितनी जो कमाई है वो मेरे को करनी चाहिए, जितनी की होनी चाहिए। तो क्या करता है कि राजा एक एक्सपेरिमेंट कर कर देखता है। तो राजा क्या करता है, राजा एक नए लड़के को जो है वो अपॉइंट करता है एज अ प्राइस मेकर। तो वो कहता है कि आज से जो चीज़ों के जो दाम है वो तुम तय करोगे। तो वो जो लड़का है वो एक्साइटमेंट में आता है, वो बहुत खुश होता है कि उसको इतनी अच्छी जो पोजीशन है वो मिल चुकी है। वो जो पहले वाला जो प्राइस मेकर होता है, जो दाम तय करने वाला जो व्यक्ति होता है, उनका जो मंत्री होता है, राजा उसको हटा देता है, उसकी जगह पर उस जो नए लड़के को है वो वहाँ पर रख देता है। अब लड़का सोचता है कि अगर मेरे को अपनी जो जॉब है वो बचानी है तो जैसा राजा कह रहा है मेरे को वैसा ही करना पड़ेगा। तो अब मेरे को क्या करना है, मेरे को राजा को खुश करना है, तभी जो मेरी जॉब है वो बची पाएगी, बच पाएगी। तो वो क्या करता है कि वो जो चीज़ों के दाम है, जो उनको मूल्य पड़ता है, उसके जो दाम है वो बहुत ज़्यादा हाई कर देता है, बढ़ा देता है। अब क्या होता है कि राजा को जो आमदनी होती है अनएक्सपेक्टेड, राजा ने कभी सोचा नहीं था कि मेरे को इतनी आमदनी जो है वो हो पाएगी। आमदनी जो है वो बहुत बढ़ जाती है, लेकिन लोगों के ऊपर कीमतों का जो बोझ है वो बढ़ जाता है। अब जो जिस चीज़ की कीमत पाँच आना दस आना थी, उसकी कीमत बीस आने पच्चीस आने तक जो उसकी कीमत थी वो पहुँच चुकी थी, बहुत ज़्यादा हाई हो चुकी थी। लोगों की जेब जो थी वो खाली होनी शुरू हो गई थी, लोगों के पास पैसा बचना कम हो गया था। अब इससे जो बाकी के जो मंत्री थे वो भी ना खुश थे, लेकिन कुछ कर नहीं सकते थे, राजा का हुक्म था। तो एक बार क्या होता है कि उनके राज्य में एक दूसरे किसी देश से एक व्यापारी आता है 500 घोड़े लेकर। अलग अलग नस्ल के घोड़े होते हैं, बहुत शानदार बहुत बढ़िया जो घोड़े होते हैं, तो वो उनको लेकर आता है और वो बनारस के अंदर उस राजा के राज्य में वो जो घोड़े है वो बेचना चाहता होता है। तो राजा जो वो राजा के सामने पेश होता है, उसका स्वागत किया जाता है कि दूसरे देश से आया है। अब दूसरे देश से आया हुआ मेहमान होता है, वो व्यापारी था, तो वो राजा के आगे निवेदन करता है कि महाराज मैं अपने जो घोड़े हैं मैं उनको बेचना चाहता हूँ आपके राज्य में। तो राजा अपने उसी सलाहकार से जो प्राइस मेकर था उसको बोलता है कि बताओ इनके जो घोड़े हैं उनकी जो कीमत है वो क्या है हमारे राज्य के अंदर। तो अब वो उसको राजा को खुश करना था तो वो कहता है कि महाराज इसके जो घोड़े हैं 500 घोड़े हैं, इनकी जो कीमत है वो एक एक कटोरी जो चावल होते हैं उसके बराबर जो है वो इसकी कीमत है। इसके सभी 500 घोड़ों की जो कीमत है वो एक कटोरी चावल के बराबर है। वो व्यक्ति, वो व्यापारी जो है वो हैरान रह जाता है कि ये कैसा राज्य है कि जहाँ पर मेरे 500 घोड़ों की जो कीमत है वो सिर्फ़ एक कटोरी चावल के बराबर है। लेकिन अब राजा सामने था तो वो कुछ बोल नहीं सकता था। अब कीमत लगाई जा चुकी थी, वो कुछ कर भी नहीं सकता था। अब वो परेशान हो जाता है। तो वो जब परेशान हो जाता है तो उसको पता चलता है कि यहाँ पर इस राज्य में एक पुराना प्राइस मेकर, जो पुराना कीमतें तय करने वाला व्यक्ति था, वो बहुत बुद्धिमान था। तो उसको सलाह दी जाती है कि तुम उसके पास जाओ, जो पुराने वाला था। तो वो जो व्यापारी होता है, वो पुराने जो प्राइस मेकर होता है, जो कीमतें तय करता है, उसके पास में जाता है और वो उसको बताता है कि मेरे साथ में ऐसा हुआ है कि मेरे 500 इतने शानदार घोड़े, इतनी अच्छी नस्ल के जो घोड़े हैं, उनकी जो कीमत लगाई गई है यहाँ के प्राइस मेकर के द्वारा, वो सिर्फ़ एक कटोरी चावल के बराबर लगाई गई है। तो महाराज, मैं तो बर्बाद हो जाऊँगा, वो उनको बोलता है। तो अब वो जो आदमी होता है पुराने वाला, वो बहुत ही बुद्धिमान होता है, वाइस होता है, तो वो कहता है कि तुम जो नया प्राइस मेकर है, तुम उसके पास में जाओ, उसको सेपरेटली जाकर उसको मिलो। तुम उसे कोई भी जो गिफ्ट वगैरह है, कुछ अच्छा सा कोई तोहफा जो है वो उसके लिए लेकर जाओ और उसको बोलो कि महाराज की थोड़ी सी जो मेरी लाज है वो रख लीजिए कि मेरे को जो घाटा है मैं बर्बाद हो जाऊँगा, आपके कहने पर ही जो वो है वो सारा कुछ हो पाएगा यहाँ पर। तो आप प्लीज़ कहकर एक जो मीटिंग है वो मेरी राजा से रखवा दीजिए। और वो कहता है कि तुम साथ में मेरे को भी वहाँ पर बुला लेना, जो पुराना प्राइस मेकर होता है। तो अब वो उसके पास में जाता है, जो नया वाला जो कीमतें तय करने वाला व्यक्ति होता है तो उसके पास में जाता है, उसकी वो पूरी आवभगत करता है, वो उसका जो उसके लिए जो अच्छे जो तोहफे वगैरह है वो उसके लिए लेकर जाता है। तो वो कहता है कि सर आपसे बड़ा इस राज्य में मैंने कोई देखा नहीं है कि आपकी वजह से ही सभी जो कीमतें हैं वो तय हो रही हैं। तो महाराज मैं चाहता हूँ कि मैं बर्बाद हो जाऊँगा, मैं दूसरे देश से आया हूँ। तो अब महाराज के सामने आप ही जो मेरी जो इज़्ज़त है वो रख सकते हैं, तो प्लीज़ मेरे को थोड़ा सा अच्छा सो दाम जो है वो प्लीज़ इसका दिलवा दीजिए, मैं ज़िंदगी भर आपका जो ऋणी है वो मैं रहूँगा।
अब वो जो नया प्राइस मेकर होता है, कीमतें तय करने वाला व्यक्ति होता है, वो खुश हो जाता है कि अच्छा यानी कि मेरी, इसको मेरी जो कीमत है वो पता चल चुकी है। वो कहता है, कोई बात नहीं, मैं महाराज से तुम्हारी जो एक मीटिंग है वो मैं तय कर देता हूँ, नई मीटिंग जो है वो मैं रखवा देता हूँ। वो खुश हो जाता है और वो साथ में जो पुराने वाला प्राइस मेकर है उसको भी लेकर चला जाता है। अब उसको अपने जो देश है वो वापस जाना है व्यापारी को, महाराज के साथ में उसकी जो फाइनल मीटिंग है वो वहाँ पर हो रही होती है। तो वो जो व्यक्ति है, जो व्यापारी है, वो उसको पूछता है, वो महाराज से पूछता है कि महाराज, आपके राज्य में जो चावल की कटोरी है उसकी कीमत क्या है? क्योंकि मेरे घोड़ों की जो कीमत है एक कटोरी चावल के बराबर लगाई गई है, तो आपके राज्य में एक कटोरी चावल की जो कीमत है वो क्या मानी जाएगी? अब राजा पूछता है उसी प्राइस मेकर से कि हाँ भाई, बताओ कि मेरे राज्य में चावल की जो कटोरी है उसकी कीमत क्या है? अब उसने राजा को भी खुश करना था, लेकिन उसने उस व्यक्ति की भी जो बात थी उसको भी रखनी थी। तो वो कहता है कि महाराज, हमारे राज्य में एक कटोरी चावल की जो कीमत है वो पूरे बनारस के बराबर है। उस बनारस में आपका जो राज्य है वो भी आ जाता है, आपके जो महल मुनारे हैं वो भी आ जाती है, सभी जो चीजें हैं वो आ जाती हैं। एक कटोरी चावल की कीमत हमारे राज्य में महाराज इतनी बड़ी है। तो ये सुनते ही उसके जो इतने भी मंत्री होते हैं, जितने भी वहाँ पर लोग बैठे हुए होते हैं, वो सभी हंसना शुरू कर देते हैं और राजा वहाँ पर शर्मिंदा हो जाता है कि ये मैंने यहाँ पर किसको अपॉइंट जो है वो कर लिया है। तो my dear friend, वहाँ पर फिर जो राजा होता है वो उस जो व्यापारी होता है तो वो पुराने जो प्राइस मेकर होता है उससे उसके जो घोड़ों की जो कीमत है वो पूछता है। तो वो एक, एक जो सही दाम है वो उसको घोड़ों को बताता है और वो जो दाम है उसको दे दिया जाता है। तो my dear friend, moral of the story is कि अगर आप सभी को खुश करने की कोशिश करेंगे तो आप अपनी कीमत जो है वो कम कर लेंगे, आप अपने आप को भी खुश नहीं कर पाएँगे। ज्यादातर क्या होता है कि ज्यादातर आपने देखा होगा कि अपनी जॉब के अंदर या अपने रिश्तेदारी में, हम अपने रिश्तों में कई बार क्या होता है कि हम लोग सभी को खुश करने की कोशिश करते हैं कि कहीं ये ना नाराज हो जाए, कहीं ये ना नाराज हो जाए। लेकिन उसमें होता क्या है कि हम कई बार अपनी जो कीमत है उसको भी गवा लेते हैं। तो आशा है दोस्तों कि आपको ये जो कहानी है, जो स्टोरी है, आपको पसंद आई होगी। और अब बढ़ते हैं आगे की तरफ और देखते हैं आज के सेशन से हमें क्या कुछ जो है वो बढ़िया जो है वो सीखने के लिए मिल सकता है। आइए जानने की कोशिश करते हैं।
Right, so welcome to Keva Kaipo Industries ladies and gentleman, और मैं धरिंदर सिंह आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आज के इस वेबिनार के अंदर। और माय डियर फ्रेंड, आज के वेबिनार का जो टॉपिक है वो बहुत ही जबरदस्त है, फाइट विद योर फियर। अपने डर से कैसे लड़े। डर बहुत प्रकार के होते हैं, बहुत तरह के जो है वो डर होते हैं। हम अपने डर से कैसे लड़ सकते हैं, फाइट विद योर फियर। अब इसको देखते हैं दोस्तों। सपोज आप किसी सिचुएशन में फंस चुके हैं, बहुत सारी सिचुएशन आती है लाइफ में। मान लीजिए कि आप किसी सिचुएशन के अंदर जो है वो फंस चुके हैं, where we have no way, जहां पर हमें कोई रास्ता जो है वो नहीं दिखाई दे रहा है। कई जिंदगी में ऐसी बहुत बार जो सिचुएशन आती है, राइट, जहां पर हमें कोई रास्ता जो है वो नहीं दिखाई देता है। Then what we can do, तब हमें क्या करना चाहिए। ज्यादातर लोग ऐसी सिचुएशन में डरे हुए होते हैं, ज्यादातर लोग। तो ऐसी सिचुएशन में हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको देखते हैं। Suppose there is a war, मान लीजिए कि जो लड़ाई है वो चल रही है, आप किसी जंग में हैं, कोई जो लड़ाई है वो वहां पर चल रही है। व्हाट वी कैन डू, हमें क्या करना चाहिए। अब जो जंग है वो चल पड़ी है, राइट। अब लड़ाई की सिचुएशन में हमें क्या करना चाहिए, हमारे पास ऑप्शन होती है दो प्रकार की। Either we can choose fight, या तो हम लड़ना, कि हमें जो जंग है वो हमें लड़ना है, या तो हम ये तय कर सकते हैं कि भाई हमें लड़ना है, या हम नहीं लड़ेंगे, हम छोड़ देंगे, हम चले जाएंगे, हम भाग जाएंगे, हमें लड़ाई नहीं करनी है। दो सिचुएशन है, लड़ाई तो चल रही है, लड़ाई किसी भी प्रकार की हो सकती है, जिंदगी में आपकी चुनौतियों से लड़ाई हो सकती है, जिंदगी में कोई ऐसी सिचुएशन होती है जिसमें आपको लड़ना हो सकता है, या जो असली में जो जंग होती है। अब पता है कि जो लड़ाई है वो शुरू हो चुकी है। अब यहां पर दो चीजों में से हमें किसी एक चीज को जो है वो चूज करना है। या तो भाई जंग के मैदान में उतर जाइए कि भाई सब लड़ना है, अब तो हम लड़ाई करेंगे, जंग के मैदान में उतर जाएंगे, या क्विट कर देंगे, नहीं भाई साहब हम लड़ाई नहीं करेंगे। इसका मतलब ये नहीं है कि हमें लड़ाई नहीं करना पसंद है, नो। कहने का मतलब ये है, सिचुएशन का मतलब ये है कि भाई साहब जो लड़ाई है, जंग जो है वो तो चल पड़ी है, जंग तो चल पड़ी है। आपको देखना है कि आपको साइड पर बैठकर जंग देखनी है या आप उस जंग में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, लड़ना चाहते हैं। What we can do, there is end.
There is and लोगों को वहाँ पर अंत जो है वो दिखाई देना शुरू हो जाता है। वहाँ पर लोगों को क्या है, वहाँ पर लोगों को अंत जो है वो दिखाई देना शुरू हो जाता है कि यहाँ पर जो चीज़ें हैं वो खत्म हो जाती हैं। यहाँ पर जो ज़िंदगी है वो खत्म हो जाती है। If we can choose quit then what will be the situation अगर हम ये सोचते हैं, हम गिव अप कर लेते हैं, चाहे ज़िंदगी में कोई लड़ाई चल रही है, अपने उसूलों के साथ में, आदर्शों के साथ में, चाहे ज़िंदगी में आगे बढ़ने की जो लड़ाई है वो चल रही है, अगर हम क्विट करना सोच लेते हैं कि नहीं, भाई साहब, नहीं, हम नहीं हम नहीं लड़ सकते हैं, अगर हम हथियार डाल देते हैं तो क्या सिचुएशन जो है वो रहने वाली है? What will be the situation better और वर्स्ट सिचुएशन क्या होगी? आपने नेटवर्क मार्केटिंग को ज्वाइन कर लिया है, आपने keva kaipo_industries को ज्वाइन कर लिया है, अब वहाँ पर जंग की बात आ जाती है कि हर रोज मेरे को प्लान दिखाना है, प्रोडक्ट दिखाना है, यानी कि एक जो जंग है वो लड़नी है। जंग इसी तरीके से होती है, यही जंग है जिंदगी में, हर रोज जो जंग है वो लड़ी जा रही है, हर रोज लड़ाई जो है वो चल रही है। अब या तो पार्टिसिपेट करना है कि भाई प्लान दिखाना है, जंग में जीतने के लिए क्या करना पड़ता है? अगर कंपनी कह रही है, लीडर कह रहा है कि पाँच प्लान दिखाने हैं, पाँच डेमो दिखाने हैं, भाई साहब मैं सात दिखा कर आऊँगा, मैं आठ दिखा कर आऊँगा, मैं दस दिखा कर आऊँगा, तब भी पता चलेगा कि आप सेनापति हैं, आप जंग में अपना 200% दे रहे हैं, तो जंग जीतने के जो चांसेस हैं वो आपके बढ़ जाएँगे। बिल्कुल सिंपल सा इसमें फंडा है, बिल्कुल सिंपल सा मैथ है, इसमें कुछ भी नहीं है कि जो ऊपर से निकल कर जाएगा। या अगर आपने क्विट कर लिया है, हम तो भाई साहब घर बैठे हैं, भाई साहब बहुत जंगे लड़ रही हैं, वो जैसे वो लोग गाँव में चुबारों पर जो है वो बैठे हुए होते हैं ना, वो पेड़ के नीचे बैठे हुए होते हैं, भाई साहब बहुत जंगे लड़ रही हैं, अब बस और कुछ नहीं किया है, जो जिंदगी में कुछ नहीं करते हैं, जिंदगी में कुछ नहीं किया होता है, तो सिचुएशन क्या रहने वाली है? बेटर रहेगी या खराब से खराब जो है वो होनी शुरू हो जाएगी? डेफिनेटली वर्स्ट सिचुएशन जो है वो हमारी रहने वाली है, वर्स्ट सिचुएशन, क्योंकि भाई साहब हम जंग में पार्टी, हम गुलाम बनने जा रहे हैं, या तो हम दुनिया के गुलाम बनकर रह जाएँगे, जैसी जो जिंदगी है, जैसी जो जिंदगी काट रहे हैं वही दो टाइम का जो खाना है वो मिल रहा है, इस तरीके से अगर जिंदगी काट रहे हैं, या अपने सपनों को जीना चाहते हैं। ऑब्वियसली सारी जिंदगी हम रिग्रेट में निकालने वाले हैं, सारी जिंदगी हमारी अफसोस में निकलने वाली है, काश ये हो गया होता, काश उस समय मैंने प्लान दिखा दिया होता, काश उस समय मैंने प्रोडक्ट के बारे में बता दिया होता, काश काश काश। फिर वो जो जिंदगी है वो काश में निकलने वाली है। होगा ऐसे ही, होगा ऐसे ही। आप ज्यादातर जो लोग हैं वो रिग्रेट में जिंदगी निकालते हैं, रिग्रेट में, अरे यार उसकी किस्मत अच्छी थी, उसने सही टाइम पर ज्वाइन कर लिया था, उसने पहले ज्वाइन कर लिया था। कितने ऐसे लोगों को जानते हैं, कितने इतने लीडर को जानते हैं कि जिनकी आईडी सबसे पहले लगी थी, अरे उनके ऊपर बहुत सारी आईडी थी, उन्हीं को सफलता क्यों मिली? क्योंकि उन्होंने लड़ाई को जीतना जो है वो चूज़ किया। उन्होंने लड़ना चूज़ किया, उन्होंने क्विट करना चूज़ नहीं किया है। तो हम क्या करना चाहते हैं? हम लड़ना चाहते हैं या हम क्विट करना चाहते हैं? चैट बॉक्स में मेरे को लिखकर बताएँगे यहाँ पर सभी लोग। हम लड़ना चाहते हैं या क्विट करना चाहते हैं? आप जंग लड़ना चाहते हैं या क्विट करना चाहते हैं? सवा तीन सौ लोग हैं। हर रोज सवा तीन सौ के सवा तीन सौ लोग हम यहाँ पर आ जाते हैं और फिर हम कह रहे हैं कि हम लड़ना चाहते हैं। अकेले लड़ेंगे? अकेले जंग जीतेंगे? आपकी टीम कहाँ है? आप सेनापति हैं अपनी टीम के, आप लीडर हैं अपनी टीम के, कैसे अकेले जंग लड़ेंगे? अकेले परिस्थितियाँ जो है, इतनी सारी ढेरों सारी परिस्थितियाँ जो है वो आ रही हैं, लेकिन जंग हम अकेले लड़ने के लिए आ गए हैं। सोचिए क्या होगा आपके साथ में, जरा दिमाग पर ज़ोर डाल के देखिए क्या होगा। हर रोज यही तीन सौ, सवा तीन सौ, चार सौ लोग जो है वो आ जाते हैं हर रोज, और हम कहते हैं कि हम जंग लड़ेंगे। हम साथ में एक आदमी को हम साथ में नहीं लेकर आ पा रहे हैं और हम ये मानकर चल रहे हैं कि यार हम जंग लड़ेंगे, हम जंग जीतेंगे, भाई साहब मारे जाएँगे, जंग लड़ेंगे मारे जाएँगे। ठीक है, जंग लड़ रहे हैं, क्या मारे जाने के लिए जंग लड़ेंगे? नो, हम जीतने के लिए लड़ेंगे। जंग लड़नी है तो जीतने के लिए, उससे कम कुछ भी मंजूर नहीं है, कुछ भी मंजूर नहीं है। अपनी टीम को साथ में लेकर चलने की ज़िम्मेदारी किसकी है? मेरी है। अपनी अपनी ज़िम्मेदारी जो है वो हम लोग लेके नहीं चल रहे हैं। रोज सुबह मॉर्निंग में पता है कि आठ बजे का वेबिनार होता है, हम अपनी टीम से फ़ोन कर कर नहीं पूछते हैं कि भाई साहब आप मॉर्निंग के सेशन में कहाँ रहते हैं। उनके बहाने सुनिए, उनके पूछिए कि भाई साहब काम करना है कि नहीं करना, यार मेरे को बताइए यहाँ पर काम करना चाहते कि नहीं करना चाहते हैं। टीम के साथ हम लोग नहीं आते हैं, यहाँ पर प्रॉब्लम है, यहाँ पर प्रॉब्लम है। आज आएँगे, कल आएँगे, परसों आएँगे और आकर निकल जाएँगे। जब टीम नहीं आएँगी, अकेले आते रहेंगे तो क्या करेंगे? अंत में मन आपको, जो आपका मन है वो बोलेगा क्या कर रहा है, क्यों भाग रहा है, क्यों दौड़ रहा है, छोड़ कुछ और काम कर ले। यानी कि वहाँ पर हमने जंग को क्विट करने का फैसला कर लिया। आप अंदर से चाहे ना माने, राइट, बाहर से चाहे ना भी दिखावा करें, लेकिन आपको अंदर से पता है कि मैं हथियार डाल रहा हूँ। तो my dear friend, हथियार डालने के लिए पैदा नहीं हुए हैं कि हथियार डाल दें। जिंदगी में बहुत सारे हारे हुए लोग हैं, बहुत कम जो है वो जीतने के लिए पैदा होते हैं। तो हम यहाँ पर जीतने के लिए आए हैं, लड़ेंगे लड़ेंगे लेकिन जीतेंगे, जीतने के लिए लड़ने के लिए आए हैं हम यहाँ पर। तो my dear friend, आगे से कल से अकेले लड़ने के लिए मत आइए, बेटर है कि ना ही आइएगा। अगर कल से आप अकेले आ रहे हैं तो मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि मत आइए, रहने दीजिए, मत आइए। उसी दिन आइए कि हाँ जिस दिन आपकी टीम आई है।
आज यहाँ पर 320 लोग हैं 320-25 लोग हैं। कल का टारगेट सिर्फ़ एक एक नए पर्सन को लेकर आना है। सिर्फ़ एक एक, नहीं तो आप भी मत आइए, आप भी मत आइए। जो लेकर आएगा वो आ जाएगा, जो नहीं लेकर आएगा वो मत आइएगा। और कल जिसको आप लेकर आएँगे उसका नाम चैट बॉक्स के अंदर बताएँगे। अपने अपनी टीम को चेक कर लीजिए। कल जिसको भी आप लेकर आएँगे, सिर्फ़ एक पर्सन को, सिर्फ़ एक पर्सन को। मैंने दस भी बोलकर देख लिया, मैंने पाँच भी बोलकर देख लिया, कोई असर नहीं पड़ रहा है। सिर्फ़ एक पर्सन को लेकर आइए, सिर्फ़ एक पर्सन को, और उसका नाम आप चैट बॉक्स के अंदर बताएँगे। ये सिंपल सा काम अगर हम नहीं कर पाएँगे और हम कहते हैं कि हम जंग लड़ने के लिए तैयार हैं यहाँ पर, my dear friend, कैसे पॉसिबल है ये? How is it possible? Right? तो my dear friend, regret में हमने सारी ज़िंदगी जो है वो नहीं निकालनी है, but if we choose fight, अगर हमने जो लड़ना है वो तय कर लिया है कि भाई साहब हम लड़ेंगे ही लड़ेंगे, then with full energy के साथ में लड़ना है। ये नहीं है कि सुस्त जो है वो पड़े हुए, लेजी जो है वो पड़े, हाँ ठीक है जंग में जा रहे हैं, अरे काट दिए जाओगे, मारे जाओगे। पूरी एनर्जी के साथ में लड़ना है। सुबह निकल रहे हैं ना, मॉर्निंग में जब अभी जो सेशन खत्म हो जाएगा उसके बाद जब बाहर निकलेंगे तो पूरी एनर्जी के साथ में निकलना है, पूरी मोटिवेशन के साथ में, पूरे एंथुसियाज्म के साथ में, अंदर पूरी एनर्जी जो है, जो आग है वो भरी होनी चाहिए कि यार पूरा एनर्जी के साथ में मैं निकलूँगा यहाँ से, डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट मिलेगा। We can fight with our fear. हमें अपने डर से लड़ना है। वो जो डर हमें हर रोज सुबह उठ के एक जो डर है वो हमें डराता है, इस बार कितना बोनस आएगा, इस बार ज्वाइनिंग कितनी आएगी, उस डर से लड़ना है। उस डर से हमें लड़ना है। We can fight with our problem. हर रोज अपनी प्रॉब्लम से लड़ना है। कौन सी प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम है, शाम तक ये प्रॉब्लम जो है वो खत्म होनी चाहिए। आज इस प्रॉब्लम को मैं खत्म करूँगा यहाँ पर, इस तरीके से लड़ना है। अपने हमें इस दुनिया से जो है वो लड़ना है। ये दुनिया में जितने भी लोग हैं जो हमें पीछे खींचने की कोशिश कर रहे हैं, मेरी टीम अगर मेरे को पीछे खींचने की कोशिश कर रही है, मैं टीम से लड़ूँगा, उनको आगे तक लेकर जाऊँगा। दम किसमें है, टीम में दम है या मेरे में दम है? मैं लीडर हूँ तो मैं अपनी टीम को आगे तक खींच के लेकर जाऊँगा। लीडर जो अपनी टीम को लीड करेगा, हमें ऐसा लीडर यहाँ पर बनना है my dear friend. Then there is a new beginning. तब यहाँ पर एक जो नई शुरुआत है वो होने वाली है। Then there is a new beginning, my dear friend, a new world. एक नया जो वर्ल्ड है वो आपके लिए तैयार हो रहा है। अ न्यू लाइफ, एक नई जो ज़िंदगी है वो आपका रास्ता देख रही है। एक नई ज़िंदगी की जो शुरुआत है वो होने वाली है। आज से तय कीजिए, एक नई ज़िंदगी की जो शुरुआत है वो हम यहाँ पर करने वाले हैं। फाइट अनटिल विन, जब तक जीतते नहीं है तब तक हमें लड़ते रहना है।
जब तक जीत नहीं जाते हैं, तब तक हम लोग लड़ते रहेंगे my dear friend we will win हम सभी लोग जीतने के लिए पैदा हुए हैं और हम सभी लोग जीत कर ही जाएँगे। Right so thank you so much ladies and gentleman दोस्तों, आशा है कि आज का ये जो सेशन है, आग लगाने के लिए काफ़ी होगा। जीतने के लिए आज का ये जो सेशन है, ये हम सब के लिए काफ़ी होगा। कल का जो टारगेट है, हम सभी लोग यही टारगेट लेकर आएँगे कि एक एक नए पर्सन को लेकर आएँगे अदरवाइज़ हम लोग नहीं लेकर आएँगे। राइट तो thank you so much ladies and gentleman कल सुबह आठ बजे मॉर्निंग में फिर से ज़बरदस्त शुरुआत होगी नई चीज़ों के साथ में। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you thank you so much.